राधे राधे दोस्तों, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होगे, खुश होगे और बिल्कुल मज़े में होगे, आनंद में होगे। सुबह सुबह का टाइम है, हर्षित के पापा वॉक से आ गए हैं, मतलब सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग में वॉक पे जाते हैं ना, तो वहाँ से आ गए हैं। और यहाँ पर मैं उनके लिए ना नाश्ता तैयार कर ले रही हूँ। आज है ना नवरात्रि से एक दिन पहले वाला दिन है, तो यहाँ पर बस मैंने तवा चढ़ा दिया है और बस उत्पम बनाऊँगी। और मैंने ना नारियल की चटनी बनाई है अभी यहाँ पर, और तड़का लगा दिया था वही मैंने राई का और करी पत्ता का। तो अभी फ़िलहाल तो मेरे पास करी पत्ता है तो मैं करी पत्ते का लगाती हूँ और बहुत ही ना अच्छी लगती है चटनी। तो यहाँ पर अभी है ना मैंने तवा भी चढ़ा दिया था और बस तेल डाल करके ग्रीस कर ले रही हूँ पहले, जिससे कि चिपके नहीं, नहीं तो है ना पहला चीला होता है ना, पहला उत्पम, वो ज़रूर से चिपक जाता है, लेकिन अगर अच्छे से ग्रीस कर लो ना तो फिर नहीं चिपकता है। और उसके बाद में मैंने कोई ब्लॉग बनाया नहीं था। और अभी है ना रात का टाइम है और है ना हमारी दीदी आई हुई है, मतलब नंद आई हुई है अलवर से, तो वो उनका आज है ना जन्मदिन भी है, तो फिर ना उनके उनका ना ऐसे छोटा सा सेलिब्रेशन कर लिया था हम लोगों ने यूँ ही। तो केक ले आए थे हर्षित के पापा और इस तरह से एक छोटा सा सेलिब्रेशन कर लिया था। मम्मी ने सबसे पहले टीका लगा दिया था उनको और मीठा मुँह करा दिया था। और ना मम्मी बता रही थी कि ना शादी के बाद है ना पहली बार है कि वो अपने जन्मदिन पर यहाँ पर है। तो मतलब इतने सालों बाद बेटियों का कैसा होता है ना कि बेटियों का पहला कपड़ा मायके का होता है और अंतिम कपड़ा भी मायके का होता है, लेकिन उसका मायका ही उसका अपना घर नहीं होता। <laughs> कैसा होता है ना, ना लड़कियों की किस्मत। सच में मैं प्रियल को जब भी देखती हूँ ना मुझे यही लगता है कि एक दिन ये भी चली जाएगी। और ना केक कटिंग के बाद में हम लोगों ने भी टीका लगा के मुंह मीठा करा दिया था, केक खिला दिया था, पैर छू लिए थे और ऐसे ना गिफ्ट वगैरह दे दिए थे। गिफ्ट तो क्या एक्चुअली एकदम से ना मतलब पता नहीं था ऐसा कुछ सेलिब्रेशन होगा, तो कुछ है ना गिफ्ट वगैरह तो लेकर के नहीं आए हुए थे, तो फिर ना पैसे ही ना लिफाफे में डाल डाल करके दे दिए थे। और ना यहाँ पर अभी नेक्स्ट डे है और यहाँ पर मैंने पूरे मंदिर की ना सफाई करी है क्योंकि कल सूर्य ग्रहण पड़ा था, तो और ना इससे पहले पितरों के दिन थे, तो है ना पितरों के दिन थोड़े से नेगेटिव और भारी दिन माने जाते हैं, सूतक की तरह माने जाते हैं। तो पूरे घर को धोना और फिर बेडशीट वगैरह चेंज करना, मंदिर को साफ़ करना, गंगा जल से छिड़काव करना, ये सारे काम पहले नवरात्रि पे करने ही होते हैं। और कल सूर्य ग्रहण भी पड़ा था। अभी मैं मंदिर जा रही हूँ, मंदिर जा कर के आ गई थी। उसके बाद मैंने यहाँ पर बृहस्पतिवार की कथा करी है क्योंकि आज बृहस्पतिवार है।
और उसके बाद में ना हर्षित के पापा आ गए थे वॉक से। मैंने सोचा था कि वो आए उससे पहले पहले मैं सब काम कर लूँ मतलब मैं ना होम भी कर लूँ नवरात्र माता रानी का, लेकिन ना ये आ गए थे। और फिर ना ये आ जाते हैं ना तो फिर ये कुछ नहीं करने देते, ये फिर इनको बस खा, इनको ऐसा लगता है कि है ना मतलब आते हैं ना वॉक से तो इनको भूख सी लगती है। तो ये ना करने नहीं देते, पूजा वगैरह बोलते पहले मुझे खिला दे फिर उसके बाद में तू करती रही हो। ये तो मुझे ना व्रत करने के लिए भी मना करते हैं, व्रत मत क्या करना, कुछ नहीं होता ये सब चीज़ों से। अपनी पहले अपनी ना वो होनी चाहिए, अपन अपना शरीर होना चाहिए ऐसा, उसके बाद में कुछ करना चाहिए। लेकिन मैं सोचती हूँ कि एक ही तो जीवन मिला है, उसके अंदर भी अगर ऐसे ही जानवरों की तरह जी लिए तो फिर क्या ही जी लिए। तो यही है, अपनी अपनी देखो सोच होती है है ना। हर्षित के पापा नहीं करते हैं पूजा पाठ। आपने देखा होगा कि है ना मैं ही करती रहती हूँ, जैसे नवरात्रों में भी मैं बहुत से लोगों को देखती हूँ कि ना बहुत से क्या मैं अपने मायके में ही देखती हूँ, मेरे मम्मी पापा हमेशा एक साथ में करते थे, मेरे भाई भाभी वगैरह हैं वो भी है ना एक साथ बैठ कर के पूजा करते हैं। तो मन तो होता है कि ये भी करें, लेकिन है ना नहीं करते हैं तो क्या करें, तो मैं अकेले ही कर लेती हूँ, इनका निमित्त का भी मैं ही कर लेती हूँ। तो फ़िलहाल मैं यहाँ पर ना वो कर रही हूँ पूजा होम कर लिया है मैंने, दुर्गा चालीसा पढ़ रही हूँ। सप्तशती का पाठ मैंने नहीं करा है क्योंकि ऑलरेडी है ना नौ साढ़े नौ बज रहे हैं, तो मैंने सोचा कि मैं ना रात शाम के टाइम में कर लूँगी सप्तशती का पाठ। और अभी बस है ना मैं ये जो दिया है ना जिससे कपूर से आरती करती हूँ मैं नवरात्रों में, तो ये दिया है ना ऐसा काला हो जाता है। वैसे तो जो आरती करते हैं उनको पता ही होगा कि कितना काला हो जाता है। तो ये देखिए मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बता रही हूँ, एक कागज़ लीजिए, अगर आपके पास में ना टिश्यू पेपर है तो वो ले लीजिए, मैं तो कागज़ ही ले लेती हूँ, मेरे पास टिश्यू पेपर मैं रखती भी नहीं हूँ क्योंकि पुरानी कॉपियाँ इतनी बच जाती हैं हर्षित की, वही काम आ जाती हैं। तो यहाँ पर इस तरह से ना इसको पोंछ लीजिए अच्छे से, पोंछने के बाद में जो वो कागज़ है टिश्यू पेपर उसको फेंक दीजिए। और उसके बाद में ना सिंपल से है ना रगड़ने की भी ज़रूरत नहीं है, आप है ना सिंपल से है ना ये जो साबुन है ना ये भगवान का है, अलग रखती हूँ मैं ये, तो है ना इससे मैंने बस है ना इसको धो लिया और ज़्यादा रगड़ने की भी ज़रूरत नहीं है। और आप देखना कितना शाइन करने लग जाएगा। वैसे मैं कई बार बता चुकी हूँ, जब भी मैं नवरात्रि आते हैं ना या मैं ऐसे कपूर से आरती करती हूँ तो मैं आपको बताती बताती हूँ। तो ये देखिए बिल्कुल कितना साफ़ हो गया, ये देखिए कुछ मेहनत नहीं लगती है। ऐसे ही तेल या घी की बरनी होती है ना उनको भी इसी तरह से साफ़ करो तो है ना बिल्कुल दिक्कत नहीं होती है। और यहाँ पे भी मेरे पास है ना कमेंट आया था कि आपकी तुलसी माला ढीली हो गई है, तो वही मैं देख रही थी सच में ढीली हो गई है क्या। और दे मतलब है ना मैंने उसमें देखा था अपनी वीडियो में, उसमें मेले वाले में मेरी ढीली हो रही थी, तो मैंने बोला इसको टाइट करना पड़ेगा। और यहाँ पर अभी है ना मैं है ना वॉशरूम में चली गई थी, तो मैंने नहाया है, नहा करके मैं अभी बना रही हूँ भोग का खाना बना रही हूँ माता रानी के। तो मैं यहाँ पर ना कूटू के आटे से ही बनाऊँगी क्योंकि मेरे पास में ना कूटू का आटा रखा है और साबूदाना रखा है, और सुबह मैं साबूदाना भिगोना भूल गई, तो फिर मैं ना कूटू के आटे से ही ना बनाऊँगी सारी रेसिपी। और यहाँ पर मैंने ना कूटू का आटा ले लिया, इसको छान लूँगी। छानना ज़रूरी है, नहीं तो इसके अंदर ना थोड़े से छिलके छिलके से आते हैं और फिर वो दांतों में ना फंस जाते हैं या चिपक जाते हैं, बहुत अजीब सा लगता है मतलब कि।
और वैसे ही भगवान का खाना तो जितनी शुद्धता से और जितने प्रेम से बनाओ उतना अच्छा है। तो यहाँ पर बस है ना आलू छील ले रही हूँ, आलू उबाले नहीं है, कुछ भी ताम झाम करने की ना ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। जैसे व्रत के अंदर ना इतनी एनर्जी तो रहती नहीं है, तो बहुत जल्दी से ये वाला खाना बन जाता है। तो मैंने आलू छील लिया है एक ही, क्योंकि किसी ने भी व्रत नहीं रखा है, मैं ही हूँ अकेले। तो यहाँ पर बस मैंने आलूओं को धो लिया था और उसके बाद में ना पानी से अच्छे से, और उसके बाद में पानी में ना भिगो करके अभी यहाँ पर रख दिया है। उसके बाद में मैंने जो कूटू का आटा लिया था ना, उसके अंदर काली मिर्ची और सेंधा नमक डाल दिया। यहाँ पर तेल गर्म करने के लिए रख दिया था और एक भगोनी के अंदर मैंने पानी भी रखा है भर करके, क्योंकि है ना अभी मैं आपको बताऊंगी कि क्यों। तो पहले है ना मैंने आलू नहीं डाले हैं, सिर्फ है ना सेंधा नमक डाला है और ना काली मिर्ची डाल करके और एक घोल तैयार कर लिया है सिंपल सा, इस तरह से एक फ्लोइंग उसके अंदर। और उसके बाद में छोटी छोटी सी पकौड़ियाँ जो हैं वो मैं तेल के अंदर ना तोड़ दे रही हूँ। तो इस तरह से है ना ये कूटू के आटे के दही बड़े बन जाते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं दही में डाल करके। और उसके बाद में ना काली मिर्ची सेंधा नमक ऊपर से डाल करके खाओ, बहुत अच्छे लगते हैं। और वहाँ पे वो सीख रहे हैं मेरे कूटू के आटे के दही बड़े। इतनी देर में मैंने यहाँ पर ना वो डाल दिया है, क्या बोलते हैं, आलू डाल दिए हैं और का, काली मिर्ची डाल दी है। और वो सिक गए थे तो इसके अंदर पानी के अंदर मैं इनको ना डालती जा रही हूँ, क्योंकि मैंने कूटू की जो आटा था उसी के अंदर नमक डाल दिया था, इसलिए मैं ना पानी के अंदर मैंने कुछ भी ऐड नहीं करा है। तो यहाँ पर ना इस तरह से इनको उतार उतार के रख दिया है। और उसके बाद में ये जो आलू वाला घोल मैंने तैयार कर लिया पकौड़ों के लिए, तो इनको भी मैं ना तल लूँगी, फ्राई कर लूँगी। और आप भी बताइएगा कि आप लोगों ने क्या बनाया था Navratri के फर्स्ट डे पर और कैसे सेलिब्रेट किया, क्या अखंड जोत जलाई, क्या पूरे नौ दिन के व्रत कर रहे हो। और अगर कुछ नहीं तो जय माता की ज़रूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स के अंदर। और यहाँ पर मैंने ना दही ले लिया है दो कटोर, मतलब अलग अलग। और यहाँ पर मेरे पास है ना बॉयल आलू रखे हुए थे, तो मैं इनको ना इस दही के अंदर डाल रही हूँ, मतलब मैं आलू का रायता बना रही हूँ। तो अगर नहीं है आलू तो फिर है ना कोई दिक्कत नहीं है, बस दही ले लीजिए, उसमें नमक और काली मिर्ची ऐड कर दीजिए। पकौड़ी बनाते हैं ना ये, तो उसके साथ में ना आलू का रायता खाओ तो सही लगता है। सूखी सूखी पकौड़ियाँ होती है ना वो मुझसे खपती नहीं, इसलिए मैं ना आलू का रायता बना लेती हूँ। और ना पहले तो पता मैं क्या करती थी, चिप्स और चाय बना लेती थी, लेकिन ना फिर अब मैंने थोड़ी चाय वगैरह ना कम कर दी है। और फिर अभी मैं जयपुर गई थी ना, तब मैंने अपनी मम्मी और को भी देखा था कि वो कुट्टू की पकौड़ी बना लेते थे और रायता बना लेते थे। तो फिर मुझे ना यही सही लगा कि यार पेट भी भर जाता है अच्छे से, मतलब फलाहार कर ही रहे हो तो अच्छे से ही कर लो। तो यहाँ पर है ना अभी यहाँ पर मैंने ना जो पानी के अंदर डिप करी थी पकौड़ियाँ, उनको मैं ना इस तरह से हल्के हाथों से निचोड़ निचोड़ करके और यहाँ पे साइड में रख दूँगी। तो इस तरह से ना ये जो पकौड़ियाँ होती हैं ना, ये दही बड़े होते हैं कुट्टू के आटे के, ये बन करके तैयार हो जाते हैं। बस ऊपर से आपको दही जो है वो स्प्रेड करना है। मेरा दही थोड़ा सा पतला है तो इसलिए ऐसा लग रहा है, थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा सा दही होता है ना वो डालिए, उसके ऊपर ना काली मिर्ची बुरकिए, थोड़ा सा सेंधा नमक डालिए और फिर इसको है ना इंजॉय कीजिए। इतना अच्छा लगता है ना, एक बार मेरे कहने से ट्राई ज़रूर करिएगा और करते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यहाँ पर पकौड़ियाँ भी तैयार हो गई थी और ना रायता भी तैयार हो गया था और मीठा दही रख लिया था मीठे के नाम पर, क्योंकि मैंने कुछ मीठा वगैरह तो बनाया नहीं था तो दही रख लिया था मीठा। तो यही था आज का मेरा वीडियो।
आज
I really hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। कोई भी कमेंट है, सजेशन है, कमेंट बॉक्स में के थ्रू कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, जय माता दी।
राधे राधे।